मेरे परिवारजनों, मन की बात के कई एपिसोर्स में हमने टूरिजम पर बात की है चीजों या स्थानों को साक्षात खुद देखना, समझना और कुछ पल उनको जीना एक अलग ही अनुहों देता है कोई समंदर का कितना ही वर्णन कर दे, लेकिर हम समंदर को देखे बिना उसकी विशालता महसूस नहीं कर सकते कोई हिमाले का कितना ही बखान कर दे, लेकिर हम हिमाले को देखे बिना उसकी सुन्दरता का आकलन नहीं कर सकते इसलिए ही मैं अक्सर आप सभी से यह आगरह करता हूँ कि जब मौका मिले हमें अपने देश की ब्यूटी अपने देश की डाइवर्सिटी उसे जरूर देखने जाना चाहिए अक्सर हम एक और बात भी देखते हैं हम बेले ही दुनिया का कोना कोना चान ले लेकिन अपने ही शहर या राज की कई बहतरीन जगों और चीजों से अंजान होते हैं कई बार ऐसा होता है कि लोग अपने शहर के ही एतिहासिक स्थलों के बारे में ज़्यादा नहीं जानते ऐसा ही कुछ दनपाल जी के साथ हुआ दनपाल जी बेंगलूरू के ट्रांसपोर्ट अफिस में ड्राइवर का काम करते थे करिब 17 साल पहले उने साइट सींग विंग में जिम्मेदारी मिली थी इसे अब लोग बेंगलूरू दर्शिनी के नाम से जानते हैं दनपाल जी परियटकों को शहर के अलग-अलग परियटन सलो पर ले जाया करते थे ऐसी एक ट्रिप पर किसी टूरिस्ट ने उनसे पूछ लिया बेंगलूरू में टैंक को सेंकी टैंक क्यों कहा जाता है उन्हें बहुत ही खराब लगा कि उन्हें इसका जवाब पता नहीं था ऐसे में उन्होंने खुद की जानकरी बढ़ाने पर फोकस किया अपनी विरासत को जानने के इस जुनून में उन्हें अनेक पत्थर और शिलालेख मिले इस काम में धनपाल जी का मन ऐसा रमा कि उन्होंने एपी ग्राफी यानि शिलालेखों से जुड़े विशे में डिप्लोमा भी कर लिया हाना कि अब भी रेटायर हो चुके हैं लेकिन बैंगलूरू के इतिहास खंगालने का उनका सावक अब भी बरकरार है